हेलो माय डियर फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Path Maker में। मेरा नाम है सौरभ और दोस्तों सुबह के नौ बज चुके समय हो चुका है हमारी GK BOOST UP सीरीज़ का। पहला क्वेश्चन हमारे सामने सन 1905 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? हमारे पास चार ऑप्शन है, दादा भाई नौरोजी, मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय या फिर गोपाल कृष्ण गोखले। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, दादा भाई नौरोजी के द्वारा ही दोस्तों 1905 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की गई थी। दादा भाई नौरोजी के दोस्तों हम एक अन्य नाम से जानते थे जो था ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से। दादा भाई नौरोजी के द्वारा 1906 में कांग्रेस पार्टी के अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी दोस्तों, जिसमें पहली बार स्वराज शब्द का इस्तेमाल किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दो, प्रस्तावना के अनुसार आरबीआई में कितने से अधिक डिप्टी गवर्नर नहीं हो सकते? हमारे पास चार ऑप्शन है, एक, दो, तीन या फिर चार। देखिए दोस्तों, जो आरबीआई की जो प्रस्तावना है उसके अकॉर्डिंग जो आरबीआई में डिप्टी गवर्नर है वो चार से ज़्यादा नहीं हो सकते। ठीक है ना, कितने से ज़्यादा नहीं हो सकते दोस्तों? मैक्सिमम है चार हो सकते हैं। ठीक है, आरबीआई के बारे में दोस्तों हम थोड़ी सी जानकारी एकत्रित कर लेते हैं। आरबीआई का क्या है दोस्तों? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना दोस्तों आरबीआई एक्ट 1934 के तहत 1935 में इसकी स्थापना की गई थी। इसका नेशनलाइजेशन जो किया गया था दोस्तों वो किया गया था 1949 में। ठीक है, इसके जो प्रथम गवर्नर थे दोस्तों वो थे ऑसबॉर्न स्मिथ और इसके प्रथम भारतीय गवर्नर जो बने थे वो बने थे सी डी देशमुख। ठीक है, और दोस्तों अगर हम बात करते हैं आज प्रेजेंट में इसके कौन गवर्नर वो हैं दोस्तों शक्तिकांत दास। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीन, संगीतकार तुलसीदास बोरकर का संबंध निम्न में से किस वाद्य यंत्र से था? हमारे पास चार ऑप्शन है, हारमोनियम, बांसुरी, तबला या फिर शहनाई। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, हारमोनियम से संबंधित है दोस्तों संगीतकार तुलसीदास बोरकर। क्वेश्चन नंबर चार की ओर बढ़ते हैं, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रशासनिक न्यायाधिकरणों से संबंधित है? हमारे पास चार ऑप्शन है, अनुच्छेद 213, अनुच्छेद बहत्तर, अनुच्छेद 323 ए या फिर अनुच्छेद 123। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, अनुच्छेद 323 ए संबंधित है दोस्तों प्रशासनिक न्यायाधिकरणों से। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ दोस्तों अनुच्छेद 213। देखिए दोस्तों अनुच्छेद 213 के तहत राज्यपाल अध्यादेश जारी करते हैं। अनुच्छेद बहत्तर के तहत क्या होता है दोस्तों? अनुच्छेद बहत्तर के तहत राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्तियां प्रदान की गई हैं। अनुच्छेद 123 के तहत क्या होता है दोस्तों? अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर बढ़ते हैं। खानवा का युद्ध किस किस के बीच लड़ा गया था? हमारे पास चार ऑप्शन है, शाहजहां और राणा सांगा, जहांगीर और राणा सांगा, बाबर और राणा सांगा या फिर औरंगजेब और दारा शिकोह। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, बाबर और राणा सांगा के बीच में लड़ा गया था दोस्तों खानवा का युद्ध। ये खानवा है कहाँ पे दोस्तों? राजस्थान में पड़ता है खानवा। और ये कब लड़ा गया था दोस्तों? 1527 में लड़ा गया था खानवा का युद्ध। ठीक है ना, जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों, बाबर ने जो पहला युद्ध लड़ा था वो पानीपत का प्रथम युद्ध था दोस्तों 1526 में। उसके बाद दोस्तों बाबर ने 1527 में लड़ा था खानवा का युद्ध। ठीक है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः, बाजार कीमतों या वर्तमान कीमतों पर मापित सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी को निम्न में से क्या कहा जाता है? हमारे पास चार ऑप्शन है, वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद मतलब कि रियल जीडीपी, व्यवहारिक सकल घरेलू उत्पाद मतलब कि प्रैक्टिकल जीडीपी, विद्यमान सकल घरेलू उत्पाद मतलब कि एक्चुअल जीडीपी या फिर सांकेतिक घरेलू उत्पाद मतलब कि नॉमिनल जीडीपी। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी नॉमिनल जीडीपी मतलब कि सांकेतिक घरेलू उत्पाद कहा जाता है बाजार कीमतों या वर्तमान कीमतों पर मापित सकल घरेलू उत्पाद को, ठीक है। सकल घरेलू उत्पाद मतलब जीडीपी है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत में अंग्रेजी शासन के विरुद्ध प्रसिद्ध रामोसी विद्रोह उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में किस जगह पर घटित हुआ था? हमारे पास चार ऑप्शन है दोस्तों, बुंदेलखंड क्षेत्र, भारत का दक्षिणी क्षेत्र, छोटा नागपुर क्षेत्र या फिर पश्चिमी महाराष्ट्र क्षेत्र। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी पश्चिमी महाराष्ट्र क्षेत्र में रामोसी विद्रोह हुआ था। क्वेश्चन नंबर आठ है दोस्तों, प्रसिद्ध हॉर्नबिल फेस्टिवल निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? हमारे पास चार ऑप्शन है, नागालैंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम या फिर केरल। इसका सही आंसर दोस्तों हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाया जाता है नागालैंड में। क्वेश्चन नंबर नौ की ओर बढ़ते हैं, भारत का निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र अपने शोंडोल नृत्य नामक लोक नृत्य के लिए प्रसिद्ध है? हमारे पास चार ऑप्शन है, केरल, लद्दाख, अरुणाचल प्रदेश या फिर आंध्र प्रदेश। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी, लद्दाख में ही शोंडोल नृत्य जो होता है दोस्तों वो लद्दाख क्षेत्र में ही किया जाता है। क्वेश्चन नंबर दस है दोस्तों, अठारह सौ चौवन में अंग्रेजी सरकार द्वारा भेजा गया वुड्स डिस्पैच घोषणा पत्र, ठीक है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित था? हमारे पास चार ऑप्शन है, भारत में औद्योगिक वृद्धि, भारत में राजनीतिक मामले, भारत में रेलवे का विकास या फिर भारतीय शिक्षा। देखिए दोस्तों वुड्स डिस्पैच जो रिलेटेड था वो था भारतीय शिक्षा से संबंधित। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन निम्नलिखित में से किस तिथि को आरंभ किया? हमारे पास चार ऑप्शन है, छः अगस्त उन्नीस सौ बयालीस, आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस, नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस या फिर आठ अगस्त उन्नीस सौ बीस। इसका सही आंसर है दोस्तों देखिए महात्मा गांधी ने जो ये मतलब कि भारत छोड़ो आंदोलन जो स्टार्ट किया था, क्विट इंडिया मूवमेंट, ये किया था दोस्तों आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, भारत के पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? हमारे पास चार ऑप्शन है, why we Reddy, Vipul Krishna या फिर नंदकिशोर सिंह या फिर शक्तिकांत दास। इसका सही आंसर है दोस्तों भारत के पंद्रहवें वित्त आयोग के जो अध्यक्ष है वो है नंदकिशोर सिंह। ये why we Reddy जो है दोस्तों ये तेरहवें के थे, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, जहांगीर का शासनकाल कब से कब तक चला? हमारे पास चार ऑप्शन है, सोलह सौ से सोलह सौ पच्चीस, सोलह सौ पाँच से सोलह सौ बाईस, सोलह सौ पाँच से सोलह सौ अट्ठाईस या फिर सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी, सोलह सौ पाँच से लेकर के सोलह सौ सत्ताईस तक चला था जहांगीर का शासनकाल। क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर बढ़ते हैं, सन उन्नीस सौ बीस में भारत के कौन से राज्य में आत्मसम्मान आंदोलन किया गया था? हमारे पास चार ऑप्शन है, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल या फिर आंध्र प्रदेश। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, तमिलनाडु में ही किया गया था दोस्तों आत्मसम्मान आंदोलन, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पंद्रह हमारे सामने, पोली उमरीगर ट्रॉफी, पोली उमरीगर पुरस्कार निम्नलिखित में से किस खेल वर्ग में दिया जाता है? हमारे पास चार ऑप्शन है, फुटबॉल में, क्रिकेट में, गोल्फ में या फिर बास्केटबॉल में। इसका सही आंसर है दोस्तों पोली उमरीगर पुरस्कार जो दिया जाता है वो क्रिकेट के क्षेत्र में दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर बढ़ते दोस्तों, बीवी का मकबरा नामक एक प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्मारक कहाँ पर स्थित है? हमारे पास चार ऑप्शन है, भोपाल मध्य प्रदेश, सारनाथ उत्तर प्रदेश, औरंगाबाद महाराष्ट्र या फिर विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है बीवी का मकबरा। और दोस्तों ये एक फूहड़ नकल कहलाती है किसकी? ताजमहल की, ठीक है ना, फूहड़ नकल ऑफ ताजमहल। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं दोस्तों, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने एच वन बी वीजा पर लगे प्रतिबंध को समाप्त कर दिया है? हमारे पास चार ऑप्शन, अमेरिका, रूस, फ्रांस या फिर चाइना। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए अमेरिका के दोस्तों राष्ट्रपति जो प्रेजेंट में जो बाइडन, उन्होंने एच वन बी वीजा पर लगे प्रतिबंध को जो कि लगाया था किन्होंने दोस्तों डोनाल्ड ट्रंप ने, इसको हटा दिया है। क्वेश्चन नंबर अठारह हमारे सामने दोस्तों, हाल ही में दिग्विजय सिंह झाला का निधन हुआ, वे कौन थे? देखिए दोस्तों हमारे पास चार ऑप्शन है, भारत के पहले कृषि मंत्री, भारत के पहले पर्यावरण मंत्री, आरबीआई के पूर्व गवर्नर या फिर उत्तर प्रदेश के पूर्व राज्यपाल। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी भारत के पहले पर्यावरण मंत्री थे दोस्तों दिग्विजय सिंह झाला। ये 1982 से 1984 तक रहे थे भारत के पहले पर्यावरण मंत्री, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में आईसीसी महिला विश्व कप 2022 का आधिकारिक गीत किसे घोषित किया गया है? हमारे पास चार ऑप्शन है, रेम रेम, पोला, गर्ल गैंग या फिर वी टुगेदर। इसका सही आंसर है दोस्तों, इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी गर्ल गैंग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं दोस्तों, हाल ही में विश्व बैंक ने किस देश को 25 मिलियन अमेरिकी डॉलर दिए हैं? हमारे पास चार ऑप्शन है, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश या फिर अफगानिस्तान। इसका सही आंसर है दोस्तों 25 मिलियन अमेरिकी डॉलर जो दिए हैं विश्व बैंक ने वो दिए अफगानिस्तान को, ठीक है। विश्व बैंक की बात आती है दोस्तों, वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक की स्थापना 1945 में हुई थी दोस्तों। विश्व बैंक और दोस्तों एक है आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जिनको मिलाकर के ब्रेटन वुड ट्विंस के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। जो विश्व बैंक है दोस्तों इसको हम आईबीआरडी मतलब कि international bank of reconstruction and development के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा गीत के लेखक कौन है? कल हमने आपसे पूछा था दोस्तों भारत का झंडा गीत विजय विश्व तिरंगा प्यारा की रचना किसके द्वारा की गई थी? इसका सही आंसर था दोस्तों इसकी जो रचना की गई थी वो श्री श्याम लाल गुप्त पार्षद जी के द्वारा की गई थी। और विजय विश्व तिरंगा प्यारा क्या है दोस्तों, हमारा झंडा गीत है। और दोस्तों झंडे से एक बात आती है दोस्तों, झंडे का जो डिजाइन दिया था वो पिंगली वेंकैया ने दिया था, ठीक है। आज की वीडियो यहीं पर समाप्त होती है दोस्तों। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा, हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। चलिए दोस्तों विदा लेते हैं, अब आपसे मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys, जय हिंद, जय भारत।